हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमने सी सेट के जो पेपर के कंप्रहेंशंस थे वो सारे डील कर लिए थे। अब इसके बाद मैं स्पेसिफिकली जो मेरे को रिक्वेस्ट आई है वो जीएस के डिस्कशंस के लिए आई है कि सर इकोनॉमी वगैरह का जो थोड़ा पार्ट है और बाकी पॉलिटी वगैरह का भी मेनली फर्स्ट प्रायोरिटी पे आप डिस्कस कर दीजिए, बाकी फिर हम लेटर ऑन सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। और एक ओवरऑल एनालिसिस भी डिस्कस करनी है कि भाई पेपर किस पैटर्न के रिगार्डिंग था, क्या कुछ नई चीज़ें थी, तो वो सब भी हम रिकॉर्ड करेंगे। ये 2021 के पेपर के एनालिसिस की बात कर रहा हूँ। ओके, चलिए फ्रेंड्स, तो सबसे पहले मैं आपका इकोनॉमिक्स से शुरू करूँगा। ओके, तो इकोनॉमिक्स का सेट ए हम डील करने जा रहे हैं, because जो मेरा सेट आया था फ्रेंड्स वो सब ए ही आए थे। इवन सी सेट का भी ए था और आपका जो जन, जनरल स्टडीज़ का ये पेपर है उसका भी सेट ए था। ओके, चलिए, तो फ्रेंड्स जैसे कि पहला क्वेश्चन आया था कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, क्या बोल रहा है, governor of the RBI is appointed by the central government. ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए कभी कभार क्या होता है कि गैस करना होता है आपको कुछ चीज़, तो इसका ऑप्शन मुझे अब तक ये ठीक लगा था। जब मैं as a examination point of view बात कर रहा हूँ आपसे कि भाई अब जो भी आंसर है फ्रेंड्स, देखिए आप लोगों ने, जितना मैं जानता हूँ आप लोगों ने आंसर्स कीज़ जो हैं या फिर डिफरेंट डिफरेंट फैकल्टीज़ ने जो वीडियोज़ अपलोड करी हैं वो आप लोगों ने अभी तक देख ली होगी। बट फ्रेंड्स आप मानिएगा कि जो भी मेरे, जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ये as exam point of view बना रहा हूँ कि जब जो मैंने एग्ज़ाम में आंसर्स फिल किए हैं उसमें मैंने क्या आंसर्स को ए को टिक किया, बी को रॉन्ग किया, सी को किया, because मैं चाहता हूँ कि उस एग्जामिनेशन प्रेशर में जो हम चीज़ें कर कर आते हैं और उसके बाद जो हम एनालाइज करते हैं उन दोनों चीज़ों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। तो हम उस चीज़ को ध्यान में रखकर ये सब करेंगे और बाकी फिर आप उस चीज़ को देख सकते हैं कि जब आपको पता है कि आंसर ये था पर हम, मैंने आंसर जल्दबाजी में या तो सही कर दिया या फिर गलत कर दिया, तो उसका क्या रीज़न हो सकता है। ठीक है, चलिए फिर सेकंड स्टेटमेंट क्या बोलता है, सर्टेन प्रोविजंस, सर्टेन प्रोविजन मतलब कुछ प्रोविजंस हो सकती हैं, तो इसने सर्टेन प्रोविजन बोला है in the constitution of India give the central government the right to issue directions to the RBI in public interest. अब भाई कुछ प्रोविजंस तो हो ही सकती हैं। अब देखिए फ्रेंड्स प्रोविजंस के बारे में तो मैं भी अवेयर नहीं हूँ, बट हाँ मुझे स्टेटमेंट पढ़कर लग रहा है कि भाई ये ठीक हो सकती है। ठीक है, फिर the governor of the RBI draws his power from the RBI act. तो फ्रेंड्स मुझे कुछ हद तक ये जो बात थी ये ठीक नहीं लगी, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया था, अब जैसे आपने देख रहे होंगे कि इसमें जो ये जिस भी स्टूडेंट का पेपर है उसमें इन्होंने वन टू थ्री कर रखा है, और पर मैंने इसका आंसर क्या किया था वन एंड टू। इसमें फ्रेंड्स मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जो मैंने चीज़ नोटिस करी कि भाई ड्यूरिंग माई प्रिपरेशन फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग भी जानते हैं कि कि भाई आप लोग देखते हैं कि भाई ट्रिक्स वगैरह की बातें चलती हैं कि भाई तो क्या होता है फ्रेंड्स, जब जैसे मान लीजिए मैंने भी बिफोर एग्जामिनेशन कुछ इस तरीके की चीज़ देखी थी, because क्यों फ्रेंड्स प्रेशर होता है तो ऐसा लगता है कि भाई तैयारी नहीं हुई है या कुछ इस तरीके की बातें होती हैं। तो हम क्या होते हैं, जब हमने ट्रिक्स को देखा, मैंने देखा तो मैंने देखा कि हमारे को एक ऐसा शक की नज़र से क्वेश्चन को देखने के लिए मजबूर कर दिया जाता है कि भाई क्वेश्चन में कुछ ना कुछ तो गलत होगा। आप समझ रहे हैं बात। अब हो सकता है कि फ्रेंड्स ये सारी बातें ठीक हों, पर मुझे ऐसा, और ये फर्स्ट क्वेश्चन था मोस्ट प्रोबेबली, हालाँकि ये मैंने फर्स्ट अटेंड नहीं किया था, मैंने लास्ट से मतलब मिडिल से अटेंड किया था। मैंने फर्स्ट क्वेश्चन तो मुझे पता ही था मुझे नहीं अटेंड करना है। तो अब आप ये देख सकते हैं कि भाई मुझे ऐसा लगा कि भाई नहीं, सी स्टेटमेंट गलत होगी ज़रूर, भाई हो सकता है सारी ट्रू हो, पर फ्रेंड्स अगर आप ज़्यादा भी ये जो ट्रिक्स वगैरह के वीडियो होते हैं अगर आप देखते हैं तो इसका कहीं ना कहीं आपके जो माइंड पर है एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है ना। तो उसका जो आप इम्पैक्ट देख रखे हैं आप क्वेश्चंस में उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं कि अगर भाई यूपीएससी ने तो option all of the above भी दे रखा है एक तरीके से, भाई ठीक है ऑल ऑफ the above लिखा नहीं, वन टू थ्री जितना दे रखा है वो सारे ऑप्शंस उसने बोल दिया। तो ऐसा थोड़ी ना है कि भाई यूपीएससी सारी स्टेटमेंट गलत देगी या फिर एक ना एक गलत देगी ही देगी, ऐसा तो जरूर कुछ भी बात नहीं है। तो फ्रेंड्स उस चीज़ को भी हमारे को ध्यान में रख रख कर चलना है, ठीक है ना। तो अब बाकी आप लोग जानते ही होंगे कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है ना। मैं अभी तक नहीं जानता हूं इसलिए, पर मैंने वन एंड टू ऑप्शंस को चूज़ किया था। अब आप ये देख सकते हैं कि मेरे से भी इस पार्ट पे कहाँ गलती हुई और कहाँ गलती नहीं हुई है। ओके, चलिए सेकंड है, with reference to the casual workers employed in India consider the following statements, ठीक है। अब वो बोलता है all casual workers are entitled, मतलब जितने भी कैजुअल वर्कर्स हैं उनको एंटाइटल्ड है कि उन्हें पब्लिक प्रोविडेंट फंड में कवर होगा। तो फ्रेंड्स ये तो मुझे स्टेटमेंट बिल्कुल एक्सट्रीम लगी कि भाई इस तरीके से तो नहीं हो सकता कि भाई सारे कैजुअल वर्कर्स को आप इंक्लूड कर लीजिए। तो जैसे ही आप वन को डिडक्ट करते हैं, ठीक है ना, तो ये हमने डिडक्ट कर लिया, तो उसके बाद हमारा जो आंसर बचता है वो हो जाता है सेकंड एंड थर्ड। ये मेरा as a exam point of view था कि जो मैंने एग्जाम में क्राइटेरिया फॉलो किया था। अब फिर सेकंड एंड थर्ड पढ़ लेते हैं। इसमें आपने देखा कि जैसे अगर मैंने थर्ड स्टेटमेंट्स को काटा था तो कौन सी स्टेटमेंट बची थी, वन एंड टू बची थी, ठीक है ना। इस वजह से मैंने उसको ए ऑप्शन लिया था। इसी तरीके से इसमें अब मैंने कौन सा, देखो इन्होंने जो है, इन्होंने इसमें भी वन टू थ्री किया है, जबकि मेरा पार्ट है मैंने इसमें आंसर ए लगाया था, इसका भी वन एंड टू। तो फ्रेंड्स अब आप एक और चीज़ ध्यान में रखिएगा, फर्स्ट का आंसर भी ए था और सेकंड का भी आंसर ए था, ठीक है ना। तो ये क्या होता है फ्रेंड्स, यूपीएससी एक माइंड में आपके भी इस तरीके का प्रेशर क्रिएट कर देता है, या फिर कुछ यूट्यूब के वीडियोस की भाई जरूरी थोड़ा है फ्रेंड्स कि पहले का आंसर ए है तो दूसरे का आंसर ए नहीं हो सकता, या फिर अगर दूसरे का बी है तो तीसरे का बी नहीं हो सकता। तो फ्रेंड्स ये तो किसी भी हद तक का लॉजिक नहीं है, ये तो it's solely depend upon the question कि भाई क्वेश्चन की क्या डिमांड है, क्वेश्चन की क्या वो चाहता है, ठीक है ना। तो अब आंसर तो कुछ भी हो सकता है, मैं तो कहता हूँ सारी ए भी हो सकते हैं, तो उसमें तो कोई बात नहीं है। तो इस तरीके की भी वीडियोस फ्रेंड्स मार्केट में जो आपको अवेलेबल हैं डेटा, तो मैं चाहता हूँ कि आप कॉशियसली उस चीज़ को देखें और सॉर्ट आउट कीजिए कि आपको क्या देखना है और क्या नहीं देखना, और एग्जाम के पहले कब तक देखना है। मतलब आपने अगर डाउनलोड भी करके रख रखा है तो प्लीज़ उसको कॉशियसली देखिए कि भाई मेरे माइंड पर उसका एक ओवर इम्पैक्ट ना पड़ जाए कि भाई मैं उसी की बेसिस पर सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ। आपको अपनी जो रीजनेबल लॉजिकल थिंकिंग है उसको भी आपको अप्लाई कर कर चलना होगा। ओके, अब अभी देखिए अब क्या कर-, बोल रहा है, यहाँ पर भी ऑल है ऐसे तो कि सर आपको लगा कि ऑल है यहाँ पर तो आपने इसको डिडक्ट कर दिया, बट फ्रेंड देखिए क्या होता है ना, जरूरी नहीं कि भाई ऑल वर्कर्स लिखा हुआ है तो क्या पता अगर कोई अच्छी बात होगी तो वो तो सभी वर्कर्स को मिलनी चाहिए। तो अब इसमें हम ये देख लेते हैं क्या कोई अच्छी बात की बात कर रहा है। All casual workers are entitled for regular working hours and over time payment. तो ये तो फ्रेंड्स अच्छी बात है कि भाई वर्किंग आवर्स भी रेगुलर होने चाहिए और ओवर टाइम पेमेंट के लिए भी पैसा मिलना चाहिए, तो ये तो अच्छी बात है। तो ये तो सब वर्कर को मिलेगा तो बहुत अच्छी बात है। द गवर्नमेंट कैन, देखिए लिखा है government can by a notification specify that an establishment और इंडस्ट्री शैल पे वेजेस। अब देखिए कितने शब्दों का खेल खेला है यूपीएससी ने, पहले तो कह दिया कैन, फिर बोला शैल, मैंडेटरी है कि वो भाई पे वेजेस करे only through its bank account. तो फ्रेंड्स देखिए अब मैंने कहा भाई हो सकता है कि गवर्नमेंट इस तरीके से नोटिफिकेशन ला सकती है, ठीक है ना, कुछ इंडस्ट्री के लिए, तो मैंने इसको करेक्ट कर दिया, ठीक है। और इसी तरीके से फिर मैंने आंसर आपका क्या कर दिया था, ए मैंने डिडक्ट कर दिया था वन, एक सेकेंड, हाँ ए मैंने डिडक्ट कर दिया था, वन कट गया, तो मैंने आंसर इसमें कर दिया था आपका बी एंड थ्री। ओके चलिए, अच्छा तो इसका तो आंसर चेंज हो गया, फिर पहले का ए था दूसरे का बी हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं थोड़ा सा, हाँ, Which among the following steps is most likely to be taken at the time of an economic recession? कि भाई अगर मार्केट में इकोनॉमिक रिसेशन चल रहा होगा तो देखिए पहली, पहली बात अगर हम फ्रेंड्स देखें तो इकोनॉमिक रिसेशन का मतलब हो गया कि भाई आर्थिक मंदी है। अब आर्थिक अगर मंदी है तो हमारे को पैसा मार्केट में डालना पड़ेगा, लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ानी पड़ेगी, लोगों को मतलब बैंक ज़्यादा लोन दे इसलिए रेट कम करना पड़ेगा। ये ऐसा एक हम इकोनॉमी का स्टैंडर्ड पढ़ते हैं बेसिकली। तो अब इसमें से जो बातें हमारे को लगती है ठीक कि भाई cut in tax rate accompanied by increase in interest rate, तो मैंने आपको बताया फ्रेंड्स इंटरेस्ट रेट तो इंक्रीज नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप इन, इन, इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज करते हैं तो इससे क्या इफेक्ट पड़ेगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो उसका क्या हुआ, इंटरेस्ट रेट बैंक भी बढ़ा देंगे, बैंक बढ़ा देंगे तो लोगों की परचेजिंग पावर कम हो जाएगी क्योंकि लोन नहीं लेंगे, ठीक है ना। तो ये तो हमारा पॉइंट नहीं हो सकता। Increase in expenditure on public project, ये बात फ्रेंड्स बिल्कुल ठीक लग रही है, देखिए ये आंसर मैच भी कर रहा है हमारा।
ठीक है ना। क्यों? क्योंकि अगर पब्लिक एक्सपेंडिचर बढ़ाएगी गवर्नमेंट तो क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, जितना ज़्यादा लोगों को जॉब मिलेगी उतना ज़्यादा वो पैसा मिलेगा, पैसा मिलेगा तो वो मार्केट में खर्च करेंगे, ठीक है ना। Increase in tax rates accompanied by reduction in interest rate, ये तो बेकार ही की बात है। रिडक्शन ऑफ एक्सपेंडिचर, ये तो बेकार की बात। देखिए अब ये फ्रेंड्स अल्टीमेटली अगर आप देखें तो भाई बी और डी तो कॉन्ट्राडिक्शनरी स्टेटमेंट हो गई। अगर आपने बी को करेक्ट कर दिया तो डी तो गलत है ही है, और अगर आपने डी को करेक्ट कर दिया तो बी आपका गलत हो ही जाएगा, ठीक है ना। बट इसका आंसर क्या है, B. Consider the following statements, other things remaining unchange. जैसा आप इकोनॉमिक में पढ़ते हैं कि भाई अदर थिंग रिमेनिंग कांस्टेंट, तो यूपीएससी ने इसी पे क्वेश्चन बना दिया कि भाई अदर थिंग रिमेनिंग कांस्टेंट से आपका क्या मतलब हुआ। तो इन्होंने फिर चार ऑप्शन देकर हमारे को बताया कि भाई आप कौन सा चूज करना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स एक एक स्टेटमेंट पढ़ेंगे और उसको एनालाइज करेंगे। अ, पहला स्टेटमेंट बोलता है price of its substitute increases. मान लीजिए अगर हम टी और कॉफ़ी की बात करें कि भाई कॉफ़ी का अगर प्राइस बढ़ जाता है तो आप, अ, ये बोल रहा है कि market demand for a good might increase, कि भाई आपने देखा सब्स्टिट्यूट गुड का प्राइस बढ़ गया, कॉफ़ी का प्राइस बढ़ गया, तो क्या होता है फ्रेंड्स, टी की डिमांड बढ़ जाती है। तो क्या पहला पार्ट हमारा ठीक हो सकता है? बिल्कुल, कि भाई अगर टी की डिमांड की अगर हम बात कर रहे हैं तो कॉफ़ी का प्राइस बढ़ने से टी की डिमांड बढ़ जाती है, क्योंकि लोग क्या होंगे फ्रेंड्स, शिफ्ट हो जाते हैं कॉफ़ी से टी में। दूसरा पार्ट पढ़ लेते हैं, प्राइस। अब देखिए friends one and two are the complementary statement. अगर आपने पहले को राइट कर दिया तो इसका मतलब दूसरा आपका रॉन्ग हो जाएगा कि प्राइस ऑफ कॉम्प्लीमेंट इंक्रीजेस, तो मेरे हिसाब से सेकंड तो गलत हो गया। और अगर सेकंड आपने गलत कर दिया तो ये स्टेटमेंट गलत हो गई, ये स्टेटमेंट गलत हो गई। अब वन थ्री फोर और आपका वन एंड फोर, तो इसका मतलब वन एंड फोर तो हमारा पक्का हो गया, तो फोर तो हमारा पक्का हो गया। अब हमारे को थ्री स्टेटमेंट देखना है, अगर हमारा ये ठीक हो जाता है तो, तो हम वन थ्री फोर को कर लेंगे, नहीं तो हमारा आंसर हो जाएगा वन एंड फोर। आप पढ़ लेते हैं क्या बोलता है, तो good of an inferior good. Inferior good मतलब हो गया फ्रेंड्स कि मान लीजिए आपकी इनकम पच्चीस हज़ार रुपये है, ठीक है ना, तो आप तीस रुपये के जी का जो है वीट, अ, फ्लोर एक तरीके से आटा खरीदते हैं। बट जैसे ही आपका फ्रेंड्स, अ, मान लीजिए थर्टी थाउजेंड में आपकी सैलरी कर देता हूँ, तो आप क्या होंगे, फिर आपको लगेगा कि यार तीस रुपये वाला नहीं पचास रुपये वाला खरीद लेते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से फिर वो आपके लिए थोड़ा कम इन्फीरियर टाइप का हो जाएगा गुड। तो इसका मतलब क्या हुआ, इन्फीरियर गुड अगर आपकी इनकम बढ़ जाती है तो उसकी डिमांड कम हो जाती है, उसकी डिमांड बढ़ती नहीं है, ठीक है ना। तो ये क्या कह रहा है, the goods is an inferior good and income of the consumer increases. तो क्या इंफीरियर, अगर जिस गुड्स की ये बात कर रहा है अगर ये इंफीरियर गुड है तो क्या इसकी डिमांड बढ़ जाएगी आपकी इनकम बढ़ने से? तो फ्रेंड्स ये तो किसी भी हद तक बात ठीक नहीं लग रही, क्योंकि जैसे ही आपकी इनकम बढ़ेगी, भाई आप कार में ले लीजिए, आपके पास बीस लाख रुपए हैं तो आप ए और बी कार है मान लीजिए, ठीक है ना, तो अब आप जैसे ही आपके पास इनकम आपकी बढ़ेगी तो आप अच्छी से अच्छी कार लेना चाहेंगे। तो इसी तरीके से ये आंसर थ्री गलत हो जाएगा, तो आंसर हमारा हो जाएगा ए, वन एंड फोर। तो फ्रेंड्स ये मेरी एक लॉजिकल थिंकिंग है क्वेश्चन को करने की। देखिए अभी तो मैं आपको इतने डिटेल में बता रहा हूँ जैसे कि भाई, क्योंकि रीज़न क्या है, क्योंकि हमारे को फ्रेंड्स क्वेश्चन की साइंस को पढ़ना है, ठीक है ना। आपको सही या गलत तो मुझे लगता है हर कोई बता देगा, ठीक है ना। इवन यूपीएससी के आंसर की भी अगर आप देखेंगे तो उससे आपको सही या गलत पता चल जाएगा, but what is the reason कि भाई ये स्टेटमेंट सही है या नहीं है, इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है। मैं चाहता हूँ आप लोगों को वो कॉन्सेप्ट जो होता है वो भी आप लोगों को समझ में आना चाहिए, ठीक है ना। चलिए, तो हो सकता है फ्रेंड्स मैं इकोनॉमिक्स के भी आपके दो पार्ट में लेके आऊँ, ठीक है ना, बट आप ज़्यादा कोई इशू नहीं है हमारे पास। अगर अच्छा हाँ, मैं आपको एक चीज़ और बताना रह गया, जो इकोनॉमिक्स में मेरे हिसाब से हमारे पास क्वेश्चंस थे तो चौदह क्वेश्चन आए हैं फ्रेंड्स, ठीक है ना, जो कि हम एक साइड बाय साइड करके डील करेंगे, ठीक है। तो मोस्ट प्रोबेबली मैं इसमें हमने चार क्वेश्चन डील कर लिए हैं, तो दो क्वेश्चन और डील करके इसमें हम सेवन क्वेश्चंस डील करेंगे, फिर अदर पार्ट में सेवन क्वेश्चंस को और डील करके इकोनॉमिक्स का सेशन पूरा पैक कर देंगे। With reference to the urban cooperative banks in India consider the following statements. अब अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के बारे में बात कर रहा है, तो फ्रेंड्स कहता है which of the statements are correct. तो जब मैंने फ्रेंड्स पढ़ा था तो सबसे पहले स्टेटमेंट मैंने तो ये पढ़ा था कि they can issue equity shares and preference shares. और फ्रेंड्स देखिए मैं कॉमर्स बैकग्राउंड से बिलोंग करता हूं, तो रीज़न क्या है आ, मैं उस चीज़ को एनालाइज कर पाया, तो हो सकता है फ्रेंड्स ये गलत हो, बट मेरे को इसके बारे में आइडिया नहीं था, ठीक है ना। बट मुझे इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था, क्योंकि फ्रेंड्स जो इकोनॉमिक्स है, जो पॉलिटी है, जो आपका थोड़ा सा करंट अफेयर्स है, उसको थोड़ा सा प्रायोरिटी पे रखकर मेरे भी वो था, और फिर हिस्ट्री ज्योग्राफी वगैरह को सेकेंडरी में रखकर इस तरीके से मैंने क्वेश्चन की अपनी प्रायोरिटी बनाई थी कि भाई मुझे किस तरीके से अटैम्प्ट करना है क्वेश्चन पेपर को। तो फ्रेंड्स जैसे ही सेकंड स्टेटमेंट गलत होता है तो आप देख सकते हैं सेकंड ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। वन स्टेटमेंट तो फ्रेंड कंफर्म है। अब मुझे थ्री ऑप्शन को चूज करना है कि थ्री अगर सही होगा, they were brought under the purview of banking regulation act through an amendment in 1966। तो फ्रेंड्स इतनी बात बोल रहा है तो मुझे लगता था कि शायद ये सही होगी, तो मैंने आपको पता है कौन सा आंसर किया होगा, वन एंड थ्री। और हम एक बार वन स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं, they are supervised and regulated by the local board setup by the state governments, ठीक है ना। जैसे मुझे लगता है कि फ्रेंड्स ये जो एक पीएमसी कोऑपरेटिव बैंक का जो ये केस हुआ था उससे रिलेटेड में ये मुझे लगता है यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है। बाकी प्लीज़ आपके व्यूज़ भी welcome है, आपका अगर कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, अगर आपका या कोई आप डिफरेंट लॉजिक देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका आपको श्योरली आंसर दूंगा और अपना व्यूज़ और अच्छे से एक्सप्रेस कर सकता हूँ।
सेवंथ क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग, ठीक है जी, चार स्टेटमेंट आपको दे दी, which of the above can be included in foreign direct investment, ठीक है जी। चलिए, तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या होती है? अब फ्रेंड्स देखिए, जो बाहर से पैसा आता है उसको हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स बोलते हैं। तो अब बेसिकली फ्रेंड्स देखिए, अगर हम बात करें तो इसका आंसर जब मैंने पढ़ा था तो मैंने फोर्थ को तो फ्रेंड्स क्रॉस कर दिया था, क्योंकि जितना मुझे लग रहा था कि भाई नॉन रेसिडेंट एक्सटर्नल डिपॉजिट्स तो हमारी एफडीआई का पार्ट नहीं बनती। तो जैसे ही मैंने फोर को काटा तो मेरे सी और डी तो एलिमिनेट हो गए। अब मुझे one two three and three में से चूज करना था। इसका मतलब क्या हुआ, थ्री तो कंफर्म हो गया, ये तो कंफर्म्ड हो गया। अब बात आती है friends foreign currency convertible bonds. तो फ्रेंड्स ये जो बॉन्ड होते हैं इसमें फॉरेन करेंसी में पैसा आ जाता है हमारे पास, और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं ये भी हमारा एफडीआई का पार्ट होता है। तो मैंने फ्रेंड्स वन एंड टू को राइट किया, थ्री तो हमारा राइट था ही था, तो मैं ऑप्शन ए के साथ जाना चाहूँगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हम लोगों ने सात क्वेश्चन पूरे इकोनॉमिक्स के डील कर लिए हैं। आपने देखा होगा कि किस तरीके से वहाँ पर हमारे को एज अ टाइम पॉजिटिव के साथ ये सब चीज़ें एनालाइज करनी होती है। और बी श्योर कि भाई आप अगर, अगर आप कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर रहे तो प्लीज़ क्वेश्चन पेपर पे छोटा सा एक क्रॉस मार्क आप लगा सकते हैं, जिससे कि आपको जो आपकी टाइम की शॉर्टेज है या टाइम की अवेलेबिलिटी है उसका आप खास तौर पे ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसको मैं अभी यहीं तक रखता हूँ, बाकी के सेकंड पार्ट पे हम एट क्वेश्चन से फोर्टीन क्वेश्चन को डील करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो तब तक के लिए फ्रेंड्स पढ़ते रहिए और वीडियोस को इसी तरीके से लाइक शेयर सपोर्ट करते रहिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.